नमस्ते भाई बहनों, आप सबको मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आज मैं आपको अनमोल मोती सुना रही हूँ, ध्यान कैसे लगे और गुरु और शिष्य की अनमोल मोती हैं। सुनना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। बोलो कृष्ण भगवान की जय हो। एक शिष्य ने अपने गुरु से कहा, मेरा मन ध्यान में नहीं लग रहा है, मेरा मन ध्यान में नहीं लग रहा है। मैंने बहुत कोशिश की पर मैं हार गया हूँ। आप ही मार्ग बताइए गुरुदेव। गुरुदेव ने उस पर गंभीर दृष्टि डालकर कहा, तुम ठीक कहते हो, यहाँ ध्यान लगेगा भी नहीं। गुरुजी ने कहा कि तुम सही कहते हो, यहाँ ध्यान लगेगा भी नहीं। चलो कहीं और चलकर साधना करते हैं। हम आज सायकाल ही यहाँ स्थान, यह स्थान छोड़ देंगे और दूसरे स्थान पे जाएंगे। सूर्यास्त होने के साथ ही गुरु और शिष्य किसी अन्य स्थल की ओर चल पड़े। गुरु ने, गुरु के हाथ में एक कमंडल था और शिष्य के हाथ में एक झोला था। गुरु बिल्कुल शांत भाव से चल रहे थे। गुरु बिल्कुल शांत भाव से चल रहे थे और शिष्य झोले को अत्यंत अत्यंत यत्नपूर्वक संभालते हुए सावधानी से चल रहा था। मार्ग में एक कुआं दिखाई दिया और शिष्य को प्यास लगी। उसने गुरुजी से पानी पीने को कहा। दोनों ने वहां रुककर पानी पिया। फिर शिष्य ने शौच की इच्छा व्यक्त की। उसने बहुत सावधानी के साथ अपना झोला गुरु के पास रख रखा और शौच के लिए चल दिया। जाते जाते उसने कई बार झोले की तरफ मुड़ मुड़ कर देखा, झोले की ओर देखा या मुड़ मुड़ के देखा। जब वह स्थान से चला गया, जब वह उस स्थान से चला गया और शौच से निवृत्त हुआ ही था, वे शौच से निवृत्त हुआ ही था कि उसे एक जोरदार आवाज़ सुनाई दी। ऐसा लगा ऐसा लगा कि कोई भारी वस्तु कुएं में फेंकी गई है, कोई भारी वस्तु कुएं में फेंकी गई है। वह तेजी से दौड़ता हुआ आया और अपना झोला टटोल कर देखा। फिर आंखों में आंसू स्वर से बोला, रोते हुए स्वर से बोला, गुरुजी, इसमें सोने की ईंट थी, उसका क्या हुआ? गुरुदेव ने शांति से जवाब दिया, कुएं में चली गई।
अब हम भी वहीं लौट कर चलते हैं जहाँ से, अब हम भी वहीं लौट लौट कर चलते हैं जहाँ से चले थे। अब तुम्हें ध्यान न लगने की चिंता नहीं रहेगी। अब तुम्हें ध्यान न लगने की चिंता नहीं रहेगी। आसक्ति का मन से पूर्णतः परित्याग किए बिना कोई भी, आसक्ति का मन से पूर्ण परित्याग किए बिना कोई भी व्यक्ति ईश्वर में मन नहीं लगा सकता। जब अब शिष्य का स्वर्ण के प्रति लगाव मिट चुका था, उसके पास तो जब सोने की ईंट थी नहीं तो उसका उस झोले से लगाव मिट चुका था। अब मन एकाग्र होने लगा, उस पहले वाली जगह पे ही चली गई और अब मन एकाग्र होने लगा। मन की खटपट मिटते ही वो ध्यान से जुड़ने लगा। अब मन ध्यान में डूबने लगा। अब धीरे धीरे मन ध्यान में डूबने लगा। शिष्य का दिन ब दिन प्रभु चिंतन बढ़ने लगा। शिष्य का दिन ब दिन प्रभु का चिंतन बढ़ने लगा। वो असीम आनंद और शांति को पा गया। शिष्य ने गुरु के पास जाकर उनके चरणों को बार बार वंदन किया और प्रणाम किया और कहा, हे गुरुदेव, आपकी कृपा से मेरा मन निर्मल हो गया है। आज मैं स्वर्ण से भी कहीं अधिक जिसका कोई मोल नहीं है, उस ज्ञान का ध्यान व ईश को पा लिया है। मैंने अपना मन ध्यान में लगाकर भगवान को पा लिया है। बोलो कृष्ण भगवान की जय हो। मेरे भाई बहनों, किसी भी चीज़ को पाने के लिए हमें अपना ध्यान लगाना चाहिए और जब हम एकाग्र होकर अपना ध्यान लगाते हैं किसी भी चीज़ में तो वो हमारा सारे दुख तकलीफ़ को मिटाने के बाद हम किसी भी चीज़ में ध्यान लगाते हैं, अच्छी चीज़ में, बुरी चीज़ में, तो हमारा ध्यान लग जाता है। अगर हमें टेंशन होती है या हमारे मन में कोई किसी के लिए गलत बातें हैं, कुछ अच्छी बातें हैं, तो हमारा ध्यान किसी भी चीज़ में नहीं लगता। जब हम भगवान का ध्यान करते हैं तो अपना मन एकाग्र करके रखें। बोलो कृष्ण भगवान की जय हो। ये है ध्यान।